सो हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट्स। सो, मुझे भी अब बहुत ज़्यादा अच्छा ही वाला फीलिंग आने लगा है कि आप लोगों को हम वीडियो डाल रहे हैं, आप लोग भर के लाइक कमेंट सब्सक्राइब बढ़ा रहे हैं चैनल का, बिल्कुल बूम हुआ है, मतलब क्या ही बताएं आप लोग को। और आप लोग का कमेंट सेक्शन आ रहा है और हम वीडियो बना रहे हैं, फिर आप लोग देख रहे हैं, फिर भी तो <laughs> मतलब thank you so much all of you. और जो भी स्टूडेंट न्यू देख रहे हैं, कृपया करके एक बार चैनल पर जाइए और hundred percent A B C I D account Patliputra University के लिए स्टेप बाय स्टेप हर चीज़, चाहे आपका ईमेल आईडी गलत हो, आधार कार्ड गलत हो, और जो भी चीज़ है सबका आंसर सोल्यूशन मिला हुआ है वीडियो में, ठीक है। सो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, चलिए देखते हैं। और आप लोग का भी कोई प्रॉब्लम है कमेंट सेक्शन में बताइए, सबका सोल्यूशन मिलेगा। बस आप लोग से हाथ जोड़ के विनती है कि एक लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और ग्रुप में शेयर ज़रूर करें। लिंक डिस्क्रिप्शन में है कि आ, कैसे आईडी बनाना है। दूसरा google form वाला जो प्रॉब्लम है उसका भी हम सोल्यूशन बताएंगे। चलिए पहले स्टार्ट ही करते हैं अभी। तो यहाँ पे खैर स्कूटनी का स्पेलिंग गलत है, स्कूटनी रिज़ल्ट ये भी मतलब प्रॉपर हिंदी का यूज किया गया। स्कूटनी का रिज़ल्ट कब तक आएगा, तो स्कूटनी का रिज़ल्ट आपका दिसंबर तक आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिजी लॉकर में साइन अप करने के लिए आधार से जो नंबर लिंक है उसी उस अकाउंट बनाने के लिए क्या दूसरे नंबर से बनाया जा सकता है? तो हाँ, बनाया जा सकता है। घर का किसी का नंबर लीजिएगा और ऐसा नंबर लीजिएगा जो आपके पास कंटिन्यू रहे, ठीक है। मतलब ये नहीं होना चाहिए कि फिर नेक्स्ट टाइम भूल गया, ऐसा वैसा कुछ नहीं होना चाहिए, ठीक है। फिर देखिए ये देखिए मैम, सेशन बाईस पच्चीस का exam form fill up fill up करने के लिए कब से स्टार्ट होगा? अगले साल फरवरी मार्च में, ठीक है। मैम google form वाला लिंक खोलने पर रिक्वेस्ट एक्सेस लिख रहा है। हाँ तो लिखेगा क्योंकि google form का जो है उसको प्राइवेट कर दिया गया है, ठीक है। अब तब तक वेट करिए जब तक नया मतलब उसका अपडेट ना आ जाता है। जैसे ही उसका अपडेट आएगा Target Mission के चैनल पर आप लोग को बिल्कुल इन्फॉर्म किया जाएगा वीडियो बना के कि इस तरह से google form में अपना सबमिट करके ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अभी google form का वर्क नहीं कर रहा है, तो अभी आप लोग रेडी रहिए अपने id card बनाकर। id card का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। फिर देखिए एक सेकेंड, बना ही नहीं रहा है, दिखा रहा है कॉन्टैक्ट टू your college, क्या करूँ अब? देखिए कॉन्टैक्ट टू your college अगर बता रहा है तो आप अगर आप आधार कार्ड से बना लीजिए, ठीक है। अगर आधार कार्ड से अगर बनाए हुए हैं तो आप 24 से 48 घंटा का वेट कीजिए। और अगर आप आधार कार्ड से नहीं बनाया, इनरोलमेंट नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर, इन सब से बनाया है और फिर ये शो कर रहा है तो आपको कॉलेज जाना पड़ेगा, ठीक है। फिर देखिए यूजी 2024-28 वाले स्टूडेंट का आइडेंटिटी टाइप अब में क्या डालें, registration number, roll number, enrolment number, ये सब। तो आप डालिए इनरोलमेंट नंबर, कौन सा इनरोलमेंट नंबर है, ठीक है, ट्वेंटी फोर जी वाला, ठीक है, वो आपका इनरोलमेंट नंबर है और उसको डालिए, ठीक है। फिर देखिए क्लास ट्वेल्व के लिए भी करना है, इंटरमीडिएट को भी नहीं, क्लास ट्वेल्व के लिए भी नहीं करना है, ठीक है। फिर फिर देखिए हम 2024 से 28 सेशन के स्टूडेंट हैं, A B C I D create कैसे करें, आर के डी कॉलेज का नाम ही नहीं दे रहा है। तो आप पहला बस यही कर सकते हैं कि आप आधार कार्ड से बना लीजिए, कॉलेज का नाम ज़रूरत नहीं है, और नहीं तो फिर कॉलेज में जाकर इन्फॉर्म करिए, क्योंकि कॉलेज आपका आ, मतलब उस लिस्ट में वेरीफाइड खुद को नहीं किया है, ठीक है, तो कॉलेज जाना पड़ेगा। नहीं तो आधार कार्ड से अपना लिंक जनरेट कर लीजिए, वो आपको जो सोलह डिजिट का जो अंक है वहाँ पे आईडी वो आपको वहाँ मिल जाएगा, ठीक है। मैम हम गेट डॉक्यूमेंट पर क्लिक करते हैं तो ये प्रॉब्लम आ रहा है कि स्कूल स्टूडेंट में contact the respective school for APAAR ID creation. तो देखिए ये इसलिए आ रहा है कि आपका स्टूडेंट जो आपका जो यूजर आईडी और पासवर्ड का मतलब उसको क्लियर नहीं किया गया है स्कूल से, तो आप इधर एक आधार मतलब आधार कार्ड से फिर से बनाइए, और नहीं तो कॉलेज जाकर आपको कांटेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। और दूसरा देखते हैं, मतलब दूसरा क्या, ये बहुत ज़्यादा ही सवाल इस वीडियो में है। Ma'am A B C I D card बना ली हूँ, फिर उसके बाद कॉलेज गूगल शीट भी फिल कर दी हूँ, बट जीमेल पर मैसेज नहीं आया है, तो आगे क्या करें? आगे वेट करिए चौबीस या अड़तालीस आवर के लिए, ठीक है। A B C I D बनाने के बाद गूगल फॉर्म कैसे भरे, लिंक कहाँ मिलेगा? अभी मिलेगा नहीं, और जब गूगल फॉर्म का लिंक आएगा तो वीडियो बनाया जाएगा, ठीक है। जो पहले वाला गूगल फॉर्म का लिंक है वो अभी प्राइवेट कर दिया गया है आज। देखिए A B C I D के साइट पर बनाए बनाते समय एजुकेशन पर्पस नहीं डाले थे, और नहीं तो देखिए ये हम क्वेश्चन पढ़ लिए, ये बिल्कुल बड़ा सा क्वेश्चन था आपका, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आपको, बिल्कुल वो आईडी मिल चुका है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिर ma'am A B C I D तो कंप्लीट हो गया है, उसके बाद गूगल फॉर्म, तो ये हम बता दिए हैं कि अभी प्राइवेट है इसलिए प्रॉब्लम दिखा रहा है। और ये लास्ट क्वेश्चन है कि ये जूलॉजी की स्टूडेंट हैं और नीट का प्रिपरेशन, तो देखिए अभी जूलॉजी का करिए, अगर आपका नीट हो जाएगा तो ये वाला जो डाटा है वो इरेज हो जाएगा, जहाँ पे आप नीट के लिए जाइएगा वो वाला डाटा आपके स्टूडेंट आईडी पर अपलोड रहेगा, यानी कि ये वाला ख़त्म हो जाएगा और वो स्टार्ट होगा, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है। सो इस तरह से आ, आपका सारा नहीं अभी भी है, हाँ इसी सवाल का तो मैंने जवाब दे दिया कि कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। A B C I D के साइट पर बनाते समय एजुकेशन पर्पस नहीं डाले थे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं, हंड्रेड परसेंट। मैम अभी मैं फर्स्ट ईयर न्यू है तो इस ये इनका भी आंसर मैंने बता दिया। सो, आप सभी का आंसर मैंने इस कमेंट सेक्शन में जो जो था उसका आंसर बताया है। आप लोग से रिक्वेस्ट है, दो दिन से बोलते बोलते मेरा खुद गला बहुत ख़राब हो गया है, तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी ज़रूर करें, एटलीस्ट बताएं कि वीडियो कैसा लग रहा है, हेल्पफुल है या ना लगे तो भी बताइए कि वीडियो हेल्पफुल नहीं है, बट बताइए ज़रूर। आपके कमेंट का मुझे वेट है। So thank you so much, wish you all the best.